Welcome साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं गवर्नमेंट ITOT अलीगंज लखनऊ के बारे में फुल ट्यूटोरियल लेकर हाजिर हूं आज के इस वीडियो में। तो अगर आपके मन में कोई भी डाउट्स हैं तो डेफिनेटली उसका आंसर मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं। तो यहां पर वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है और मैं शुरुआत से ही आपको इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में ही बताऊंगा, जिससे कि आपका टाइम लॉस ना हो। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो कैंडिडेट्स हैं उनको एक डाउट ये हो रहा है कि जब वो काउंसलिंग करते हैं तो काउंसलिंग में जो गवर्नमेंट ITOT में कितनी ट्रेड्स हैं, तो ट्रेड्स को लेके काफ़ी इश्यूज़ है, काफ़ी को काफ़ी लोगों को क्लियर ही नहीं हो पाता है। हालांकि फिटर, इलेक्ट्रीशियन, आर तो सब जानते ही हैं, लेकिन यहाँ पर टोटल सिक्स ट्रेड हैं तो उनके बारे में उन्हें कंफर्म जानकारी नहीं है। तो इस वीडियो में बता रहा हूँ, यहाँ पर जो टोटल सिक्स ट्रेड्स हैं उसमें पहली है fitter, next electrician and R A C, next sewing technology and C S A यानी computer software application and last है कॉस्मेटोलॉजी। तो ये यहाँ पर सिक्स ट्रेड्स हैं आईटीआई में। और यहाँ पर इनकी जो जो सीट्स हैं और सीट का जो बंटवारा है वो ऐसे है कि फिटर, इलेक्ट्रीशियन, आरएसी में हंड्रेड यहाँ पर सीट्स हैं और उसके बाद जो बाकी के तीन ट्रेड्स हैं sewing technology, CSA and cosmetology, उनमें जो है फिफ्टी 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 सीट्स हैं। तो ये क्लियर हो गया कि यहाँ पर इतनी ट्रेड्स हैं और इतनी सीट्स हैं। उसके बाद यहाँ पर डाउट्स रहता है कि यहाँ की फ़ीस कितनी होगी, कहीं ज़्यादा तो नहीं होगी, क्योंकि गवर्नमेंट ITOT अलीगंज को छोड़कर उसके अलावा जितने भी गवर्नमेंट ITOT है सबकी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा है। तो अगर आप यहाँ आते हो तो मैं डेफिनेटली बोलूँगा डन कि आप यहाँ आ सकते हो, अच्छी पढ़ाई है और फीस भी नॉर्मल है, तो आप यहाँ पर बियर कर लोगे आसानी से। अगर आपको कुछ पैसों को लेकर इशू भी है तो भी यहाँ पर आप निभा पाओगे। लेकिन अगर आप कहीं अदर स्टेट में जाते हो जैसे कि हरियाणा, भोपाल एंड कर्नाटक स्टेट में जो है, उड़ीसा स्टेट में जो है, वहाँ की फ़ीस ज़्यादा है तो आपको वहाँ पर दिक्कत हो सकती है। तो यहाँ पर आपको फ़ीस के बारे में बताऊँ, यहाँ पर टोटल जो आप जब यहाँ पर एडमिशन लेने आओगे, अगर आप ओबीसी या जनरल हो तो आपको पंद्रह सौ बीस रुपये आपकी एडमिशन फ़ीस ली जाएगी शुरुआत में, और शायद पंद्रह सौ रुपये आपको ड्रेस, आपकी ड्रेस फीस ली जाए, यानी कि आपको जो ड्रेस मिलता है इंस्टीट्यूट से, अगर इंस्टीट्यूट वाले दे रहे होंगे तो आपसे पंद्रह सौ रुपये लेंगे ड्रेस का। अगर ड्रेस इंस्टीट्यूट से नहीं मिली तो पंद्रह सौ रुपये नहीं लेंगे, यानी कि आपका जो एडमिशन होगा पंद्रह सौ बीस रुपये में हो जाएगा। उसके बाद जो एक्स्ट्रा चार्ज अगर लगाते भी हैं तो वो ड्रेस का पंद्रह सौ रुपये ले सकते हैं। उसके अलावा अगर आप यहाँ पर हॉस्टल मेस लेना चाहते हो, <clears throat> और यहाँ पर एक खास बात यह है, हॉस्टल और मेस दोनों साथ में ही मिलेगा। ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ हॉस्टल मिल जाए, मेस आप खुद बना लो खाना, ऐसा नहीं है। आप अगर हॉस्टल लेते हो तो मेस भी लेना पड़ेगा। उसका जो मंथली चार्ज है पैंतीस सौ रुपये, जिसको लेना हो वो यहाँ पर मंथली भी वो पे करेगा। तो ये हो गया ना, एडमिशन में आपको पंद्रह सौ बीस रुपये लगने हैं। थोड़ा बहुत कम ज़्यादा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ा ही बहुत होगा, ज़्यादा नहीं होगा। यानी कि जन, ओबी, जनरल ओबीसी की फ़ीस समथिंग इतनी होगी।
और उसके बाद अगर आपको ड्रेस दिया जाता है इंस्टीट्यूट की तरफ से तो पंद्रह सौ उसके, बाकी मेस और हॉस्टल के पैंतीस सौ रुपये समथिंग इतने लग रहे हैं, तो कोई ज़्यादा नहीं है, तो आप यहाँ बेयर कर पाओगे। और यहाँ पर अब थोड़ा हम आपको कैंपस के बारे में इंट्रोड्यूस करा दें। यहाँ पर जैसे कि ये देख पा रहे हैं ये मेन गेट है और ये कुछ इस तरह का कैंपस है और यहाँ पर कुछ इस तरह के हमारे हॉल्स हैं, ड्राइंग हॉल्स हैं और कंप्यूटर लैब है, उसके अलावा कॉन्फ्रेंस रूम हमारा ये है। तो इस तरह के हॉल्स हैं, तो हॉल्स में एसी भी लगी हुई है। तो कहीं ना कहीं वेल मेंटेन आपको आपका क्लासरूम, वर्कशॉप और आपका जो भी है सब सिस्टम आपको वेल अप टू डेट ही मिलेगा। जैसा कि ये देख पा रहे हो, ये आपके फिटर की आपकी लैब दिखाई जा रही है कुछ इस तरह से। यहाँ पे इस तरह की मशीन रखी हुई है सीएनसी, इस तरह से यहाँ पे लोग हैं, कुछ इस तरह का डेकोरेशन यहाँ पर फिटर लैब में है। समथिंग ओवरऑल सब कुछ गुड है। अगर आप चाहते हो यहाँ पर आना तो आप आ सकते हो। उसके अलावा लोगों के मन में एक डाउट ये होता है कि लोग काफ़ी दूर दूर से आ रहे होते हैं, खासकर गर्ल्स जो होती हैं। तो गर्ल्स का यहाँ पर कहना होता है कि सर यहाँ पर हॉस्टल अवेलेबल है कि नहीं। तो मैं ये कहूँगा हॉस्टल तो अवेलेबल है, लेकिन कोरोना के चलते सबको मिल पाता है या नहीं वो बहुत मुश्किल है, क्योंकि जब कोरोना नहीं था तब पर भी लोगों को हॉस्टल मिलना मुश्किल हो जाता था। इसलिए पहले आओ पहले पाओ का सीन यहाँ पर होगा। तो जो लोकल के होंगे उनको हॉस्टल नहीं मिलेगा, जो थोड़े दूर के होंगे उनको मिल जाएगा, ठीक है। खासकर गर्ल्स को तो मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि देना मैक्सिमम देना ही पड़ेगा उन्हें। अगर आप रिक्वेस्ट करोगे तो आपको मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर जो हॉस्टल में रहने का जो पहले तरीका था वो ऐसा था कि यहाँ पे जो हॉस्टल थे वो ऐसे छोटे-छोटे रूम की तरह नहीं बने हुए थे। वो जो हॉस्टल के रूम थे वो एक आवास टाइप में थे, यानी कि किसी के किसी को गवर्नमेंट का गवर्नमेंट की तरफ से जो आवास मिलता है उसमें आप जब मेन अपने कमरे में एंट्री करोगे तो बड़ा सा एक हॉल टाइप का आपका कमरा होगा, उसी के अंदर एक छोटा कमरा होगा और उसी के एक साइड में आपका छोटा सा किचन होगा। मतलब किचन भी जो होगा वो भी अच्छा खासा बड़ा होगा। तो जितना बड़ा एक एक पहले बड़ा हॉल होगा, बड़ा कमरा होगा, उस बड़े कमरे के साइड में एक छोटा कमरा होगा, वो छोटा कमरा भी ठीक ठाक होगा, उस छोटे कमरे के बराबर ही समथिंग आपका किचन भी होगा, नहीं किचन भी काफ़ी ठीक ठाक होगा। तो कुछ इस तरह का है। तो आप देख सकते हो उसी के अंदर लेटरिन बाथरूम जो आपका छोटा सा कमरा है उसी में लेटरिन बाथरूम भी होगा। तो ब-, बड़ा हॉल है, उसमें एक दो लोग रह सकते हैं या तीन चार लोग रह सकते हैं, बाकी छोटे वाले कमरे में एक दो लोग रह सकते हैं और किचन में भी एक दो लोग रह सकते हैं। तो किचन आपको ऐसा नहीं है कि किचन में आप खाना बना सकते हो, किचन आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि आप वहाँ पे खाना बनाएं, आप फिर वहाँ पे रह सकते हो। तो पहले के टाइम में उस एक रूम में यानी कि एक बड़े से आवास में करीब छः लोग रहते थे। आप किस तरह से रहेंगे ये देखना मुश्किल है। तो जैसे यहाँ पर वहाँ पर जो भी डिसीजन लिया जाएगा तो उस हिसाब से ही लोग रूम में रहेंगे। तो पहले तो छः लोग रहते थे एक, एक बड़े से रूम में, तो छः लोग आराम से रह लेते थे क्योंकि काफ़ी बड़ा है, हॉल भी है, किचन भी है, छोटा रूम भी है, लैट्रिन बाथरूम भी है, तो खास दिक्कत नहीं होती है। तो ऐसा होता है।
तो फ्रेंड अगर आप नए हैं फर्स्ट टाइम यहाँ पर लखनऊ आ रहे हैं एडमिशन लेने के लिए और आप ट्रेन से उतरे हुए हैं, यानी कि चारबाग रेलवे स्टेशन में उतरे हुए हैं, तो आप कैसे आएंगे वो भी थोड़ा सा मुश्किल है। बट फिलहाल तो आप आज के टाइम में लोग गूगल से देख लेते हैं, बट फिर भी अगर जो टैक्सी से आना चाहे तो आप इस तरह से आ सकते हो कि अगर आप चारबाग रेलवे स्टेशन से बाहर निकलते हो, निकलने के जस्ट बाद ही आपको कहना होगा अलीगंज कपूरथला, यानी कपूरथला अलीगंज के लिए टैक्सी कहाँ मिलेगी। तो बाहर लोग बोला करते हैं अलीगंज अलीगंज या कपूरथला कपूरथला, इस तरह से आवाज़ लगाते रहते हैं। मेट्रो स्टेशन के नीचे या फिर ओवरब्रिज के नीचे वहाँ पे आप जाओगे तो आपको ऑटो और टैक्सी अलीगंज और कपूरथा कपूरथला नाम से पुकारते हुए मिलेंगे कैंडिडेट। तो आप उनसे बात करिएगा कि कितनी कितने रुपए लेते हो, तो 20 से 25 रुपये पर कैंडिडेट वो लेते हैं। आपको यहाँ पर उतार देंगे कपूरथला में। बट आपको कपूरथला में ना उतर के आपको ये बोलना है कि कपूरथला के थोड़े आगे, थोड़ी आगे पर जो मस्जिद है, आप उस मस्जिद के थोड़ा सा आगे उतार दीजिएगा, यानी कि उस मस्जिद के बाद वाले जो दाएं साइड में जो रोड गई हुई है, बस उसी रोड पे आपको उतार देना है। यानी कि आप बोलेंगे कि आपको कपूरथला से थोड़ी आगे मस्जिद के आगे वाली जो पहली गली है उसमें वहाँ पे आप टैक्सी रोक दीजिएगा। आप उतर के जो आपका राइट साइड हो रहा है वहीं उस गली में चले जाइएगा, बस वहीं इंस्टीट्यूट का गेट है। बाकी दूसरा रास्ता ये है, अगर आप कपूरथला पे उतरते हो तो कपूरथला से आप बोलोगे हमको गवर्नमेंट आईटीआई अलीगंज जाना है, यानी कि आईटीआई जो है आईटीआई इंस्टीट्यूट है, आईटीआई इंस्टीट्यूट में जब आप एंट्री करोगे तो वहाँ पूछ लोगे किसी से कि हमको सी आई सी I T S जाना है या गवर्नमेंट ITOT Aliganj जाना है, तो वो बोल देंगे, तो उधर से भी रास्ता गया हुआ है, आप उधर से पैदल जा सकते हो। तो या तो आप गवर्नमेंट आईटीआई से एंट्री ले लो डायरेक्ट, या फिर आप उनसे बोलो कि आपको कपूरथला के आगे जो मस्जिद है उसके थोड़े आगे जो पहली रोड पहले गली गई हुई है उस रोड पे आपको उतार देना है। तो इस तरह से आप वहाँ पे पहुँच जाओगे। तो ये कुल मिला के ये मेरे पास इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपको दी। अगर इसके अलावा भी आपको कोई क्वेश्चन पूछना है तो कमेंट ज़रूर करिएगा, क्योंकि टाइम कम है, कमेंट करोगे मैं रिप्लाई ज़रूर दूंगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही।